अपहरण मामले में सद्गुरु ट्रस्ट ने की इनाम की घोषणा। चित्रकूट सद्गुरु पब्लिक स्कूल से मंगलवार को अपहरण हुए जुड़वा बच्चों के सुराग न मिलने से धर्मनगरी अब तक शर्मसार है, जहां बच्चों को ढूँढने के लिए दो प्रांतों की पुलिस, एसटीएफ और एंटी डकैती जंगलों की खाक छान रही है तो वहीं परिजन और सदगुरु स्टाफ की कई टुकड़ियाँ बच्चों की तलाश में दर बदर फ़ोटो के लिए फ़ोटो लिए सकुशल वापसी की फिराक में उम्मीद के लिए भटक रही है। इस मामले में मध्य प्रदेश डीजीपी वी के सिंह ने बच्चों को ढूँढने या सूचना देने वाले को पचास हजार की इनाम की घोषणा की थी तो वहीं सदगुरु सेवा संघ ट्रस्ट ने भी ढूँढने ढूँढने वाले को एक लाख रुपए का नगद इनाम देने की घोषणा की है। ट्रस्ट परिवार समेत धर्मनगरी से सटे आसपास के जनपद के बाशिंदे इस घटना से स्तब्ध हैं। बच्चों की वापसी के लिए कोई मंदिरों की चौखट पर है तो कोई हवन कर रहा है, कोई मज़ारों पर है तो कोई मस्जिदों पर सजदे कर रहा है। फ़िलहाल घटना का तीसरा दिन पूरा होने को है, पर मध्य प्रदेश पुलिस की असफलता सिर्फ़ नज़र सिर्फ़ नज़र नहीं आ रही है। चित्रकूट से भारत भूषण शुक्ला।